नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके लिए ऐसी एक पावरफुल रेमेडी लेके आई हूँ जिसमें हम एक जादू की छोटी सी पोटली बनाएंगे जिससे आपका 20 साल पुराना दर्द भी खींचकर बाहर निकल जाएगा। बहुत ही अच्छी रेमेडी है, एक बार जरूर ट्राई करके देखें। इसमें हमारा एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा। ये मेरे दादाजी ने आजमाया हुआ नुस्खा है जो कि उनको बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित हुआ है, तो आपको भी जरूर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, आपके पूरे शरीर की हाथ पैर की अकड़ी हुई नसों को एक झटके में खोल देगा। अगर आपके पैर में दर्द है, पैर में जलन होती है, एड़ियां फटती है या फिर एड़ी में दर्द है, या फिर जैसे आपको joint pain है, घुटनों का दर्द है, घुटनों में सूजन है, अगर हमारे बॉडी में ऐसी दिक्कतें होने लगती है तो रात में नींद नहीं आती, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है और नींद ना आने की वजह से और बहुत सारी बीमारियां हो जाती है। अगर आपको भी इसका सोल्यूशन चाहिए तो बस वीडियो को पूरा देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। पाँच मिनट में आप इसका असर देखोगे, आपकी बॉडी रिलैक्स करेगी, आपको बहुत ही ज़्यादा आराम महसूस होगा, जितना कि दवाई खाने के बाद भी नहीं होता है। चैन से आराम से आप नींद ले पाओगे। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हमें क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ली है थोड़ी सी अदरक, जो कि हम सबके घर में होती है और इसके फायदे भी हम सभी को पता है, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकती है अगर अदरक का सही तरीके से यूज़ किया जाए तो। और अदरक एक गर्म चीज़ भी मानी जाती है जो कि बहुत ही ज़्यादा फटाफट असर दिलाती है। तो यहाँ पे मैंने इसको कद्दूकस करके लिया है, चाहो तो आप इसको कूट के भी ले सकते हो, थोड़ा कम ज़्यादा भी हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए एक दो चम्मच के करीब मैंने अदरक ली है। यहाँ पे अदरक आपको लेना कंपलसरी है, बिल्कुल भी स्किप ना करें, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए काली मिरी, जो कि हर घर में मसाले में यूज़ की जाती है। इसको भी आपको लेना ज़रूरी है क्योंकि ऐसी कुछ चीज़ें हैं ना, घरेलू चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा असरदार होती है, पर हमें पता नहीं होता या फिर हम सही तरीके से उसका यूज़ नहीं करते, इसलिए हमें इसका रिजल्ट नहीं दिखता है। तो बस आप सही तरीके से यूज़ करोगे तो आपको ये बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। तो काली मिरी भी मैंने कूट के ली है, चार पाँच काली मिरी लेनी है गोल वाली, और इसे बारीक करके लेना है। यहाँ पे इसका पाउडर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, फ्रेश काली मिरी को इस तरीके से थोड़ा सा बारीक करना है। तो यहाँ पे अदरक भी हमने ले लिया है। तो इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए ऑयल। ऑयल यहाँ पे कौन सा ले, क्योंकि ऑयल भी बहुत सारे आप ले सकते हो, पर सरसों का ऑयल है तो और ज़्यादा अच्छा है, या फिर जैसे तिल का तेल भी आप ले सकते हो। अगर आपके पास सरसों का तेल भी नहीं है या तिल का तेल भी नहीं है तो आप ऑप्शन में कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकते हो, या फिर एरंडी का जो तेल होता है ना वो भी बहुत अच्छा होता है। तो मैंने इसको गैस के ऊपर रखा है, अच्छे से काली मिरी को हम गर्म करेंगे, उसके बाद डालेंगे अदरक को। तो पहले आपको स्टेप बाय स्टेप मैंने कि जैसे बोला है कि फॉलो करना है, ऐसा नहीं कि पहले अदरक डालो, बिल्कुल भी नहीं। पहले आपको काली मिरी डालनी, अच्छे से गर्म करनी है, उसके बाद यहाँ पे आपको डालना है अदरक। और अदरक ऐसा नहीं कि हम इसको जलाएंगे, बस थोड़ा सा हम हल्का सा इसे ब्राउन करेंगे और इस तरीके से गर्म हो जाएगा। तेल आप देख सकते हो हमारा, हमने जो एक चम्मच डाला था वो अभी भी है। तो यहाँ पे हम इसका दो तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सभी तरीके मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जो भी तरीका आपको पसंद आए वो उस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये जो गरम अदरक है इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसका बहुत ही बढ़िया यूज़ हो जाता है। तो यहाँ पे हमें चाहिए थोड़ा सा कपूर। कपूर लेना ऑप्शनल है, पर कपूर लोगे तो और अच्छा फ़ायदा भी होता है, आराम भी मिलता है और हम सभी के पास होता है। तो थोड़ा सा कपूर ज़रूर बारीक करके डालें अगर आपके पास है तो, ना स्किप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कॉटन का पतला कपड़ा लिया है और इसके अंदर मैंने गरम अदरक डाली है। यहाँ पे अदरक को बिल्कुल भी ठंडा नहीं होने देना है, तुरंत हमें ये काम करना है। और अदरक की बनाएंगे हम ये पोटली। यहाँ पे इस पोटली को ठंडा नहीं होने देना है, थोड़ा बहुत इसमें ऑयल होता है तो बिल्कुल हमें यही चाहिए। और अगर पोटली ठंडी भी होती है, आपको वहाँ पे काम में बिजी हो जाते हो, तो फिर से आप इस पोटली को गर्म तवे पे गर्म कीजिए, बिल्कुल भी ठंडा यूज़ मत कीजिए। तो इसे देखिए गर्म मैंने ले लिया है, रबर बांध दिया है, डोरी भी आप लगा सकते हो या गांठ लगा सकते हो। इसके बाद जहां भी आपको दर्द हो रहा है, जैसे कि पैर के नीचे वाले हिस्से में या फिर एड़ी में दर्द हो रहा है, घुटनों में दर्द है, कंधे में, पीठ में, तो जहां भी आपको दर्द है बस वहां पे आप जो पोटली हमने बनाई ना उसे यूज़ कीजिए। आप देखोगे आधे से ज़्यादा आपको आराम मिल जाएगा। ये जो गरम पोटली है इस तरीके से हमें इसकी सिकाई करनी है, हल्का सा प्रेस करना है और उठाना है और दूसरी जगह रखना है। आप देखोगे बहुत अच्छा रिलैक्स फील होता है। और ये पोटली आप फेंकिए मत, ऐसे आप इसे रीयूज़ कर सकते हो बार बार जब भी आपको लगे इसका यूज़ करना है। बस तवे पे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए और यूज़ कर लीजिए, या फिर बर्तन के पीछे वाले हिस्से में भी गर्म कर सकते हो, क्योंकि हमने एक बार इसे पैर पे लगाया है तो आप बर्तन के पीछे वाले हिस्से पे गर्म करके यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके हाथ पैर में सूजन है या फिर घुटनों में सूजन है तो सूजन उतर जाती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से थोड़ा सा हमने जो तेल बनाया ना उसे लेके भी आप मसाज कर सकते हो, पर ध्यान रखिए ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। अगर आपके पैरों में जलन है, झंझनाहट सी होने लगती है तो वो भी दूर हो जाएगी। जो हमारी फिंगर्स होती है ना, आप देखना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, उसके बीच में जो गैप होता है ना वहाँ पे हमें ऑयल हमेशा लगाना चाहिए थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि उससे भी बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है। पूरा जो बॉडी का वज़न होता है वो पैर पे आता है, तो इसे हमें मजबूत रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी फटी हुई एड़ी है ना तो वो भी बहुत अच्छे से ठीक हो सकती है बिना दवाई के। तो आगे हम पूरी प्रोसेस करेंगे, उससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो इसके बाद मैंने जो गरम तेल लिया है, हल्का सा गुनगुना हो चुका है, जितना आप सहन कर सकते हो उतना गरम ले लीजिए। और ये पैर के पीछे वाले हिस्से में ज़रूर लगाना है। अगर आपके पैर दर्द करते, एड़ी दर्द करती है, सिर्फ नीचे वाले पैर के हिस्से में लगा के कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको ये भी ज़रूर करना पड़ेगा। इसकी वजह से ना आपका जो ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होता है, अकड़ी हुई नसें खुल जाती है। तो जैसे आप ये लगाओगे आधे से ज़्यादा आपको जैसे एक बॉडी ना रिलैक्स फील होती हुई महसूस होगी।
यहाँ पे आपको इसकी स्टेप ध्यान में रखनी, पहले पोटली वाला सिकाई करनी है, उसके बाद आपको मसाज करनी तेल लगा के। अगर आपकी फटी हुई एड़िया है ना तो उसके लिए सुनिए क्या हमें करना है, जिससे कि आपकी फटी हुई एड़िया बिल्कुल ऐसे जादू की तरह ख़त्म हो जाएगी, आपके सॉफ्ट पैर हो जाएंगे और अगर आपके पैर में जलन है वो भी कम हो जाएगी। तो यहाँ पे हमें लेनी है फिटकरी। फिटकरी बहुत ही सस्ते में किसी भी किराना शॉप में मिल जाती है या फिर आपके घर में भी होगी, बहुत लोग रखते हैं, बहुत गुणकारी होती फिटकरी। तो इसमें मैंने थोड़ा सा फिटकरी लेके उसे बारीक कर लिया है, पाउडर नहीं कराना, थोड़ा सा टुकड़े कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नमक लेना है दो चम्मच के करीब और इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक बर्तन में पानी गर्म करने को रखा था, थोड़ा सा पानी हम अच्छे से गर्म करेंगे और एक बड़ा सा बर्तन लेना है या फिर आप बकेट भी ले सकते हो, उसके अंदर गुनगुना पानी ले लीजिए, जितना आप सहन कर सकते हो उतना गर्म रखना है, ठंडा बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं करना है। तो इसके अंदर हमने जो पाउडर बनाया है फिटकरी और नमक का, उसे डालना है। जैसे आप इसे डालोगे अच्छे से मिक्स कीजिए। ये जो फिटकरी है ना हमारे पैर को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाती है, आपका फ्री में पेडिक्योर भी हो जाएगा और पैर का दर्द भी गायब हो जाएगा। इससे आपके पैर की नसें खुलती है, साथ ही में आपके जो एड़ी में दर्द है, फटी हुई एड़िया है या फिर दो उंगलियों के बीच में जो गैप होता है ना वहाँ पे इचिंग होती है, पैर में इचिंग होती है, तो ये भी खत्म हो जाती है। बहुत ही ज़्यादा फायदा होता है। लास्ट में आपको ये करना है, दिन में आप कभी भी इसे कर सकते हो। इसके बाद थोड़ा सा आराम कीजिए, पानी ठंडा होने तक पैर बिल्कुल भी नहीं रखने हैं और पैर बस रखने नहीं है, इस तरीके से चलाने हैं। आप देखोगे बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। और हाँ, आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए वो वीडियो लेके आऊँ। तो पानी थोड़ा थोड़ा ठंडा होने लगा है तो पैर मैंने निकाल लिए हैं। इस पानी में आप जैसे पैर रखोगे ना आपका सारा दर्द चला जाएगा। 10 से 15 दिन ये लगातार कीजिए, 20 साल पुराना या कितना भी पुराना आपका दर्द हो खत्म हो जाएगा हमेशा के लिए। रात में आपको अच्छे से नींद आएगी, दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जरूर एक बार ट्राई कीजिए। एक ही बार में आप इतना रिलैक्स फील करोगे कि मुझे यकीन है आप जरूर ये बार बार करोगे और अपना सारा दर्द पूरा खत्म कर दोगे। और आपको वीडियो अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you.